नमस्कार, आप देख रहे हैं eye india और मैं हूं पंकज सिंह गौर। राजधानी में दिन दहाड़े हुई हत्या से आखिर सीतापुर में क्यों मचा हड़कंप, आज हम आपको बताएंगे कि लोहिया अस्पताल परिसर में आखिर सिपाही ने युवक को क्यों गोली मारी। इसको लेकर जैसे ही खबर सीतापुर तक पहुंची, पुलिस महकमे में हड़कंप मच गया। उसका कारण यह था कि मरने वाला भी सीतापुर का है और मारने वाला सिपाही भी सीतापुर का है। यह खबर जैसे ही सीतापुर पहुंची कि पुलिस महकमे से लेकर और जो मृतक है उस इलाके में हड़कंप मच गया। तो पहले हम आपको बताते हैं कि वारदात कहां पर हुई। दरअसल राजधानी लखनऊ में लोहिया अस्पताल परिसर में करीब साढ़े पाँच बजे खाकी वर्दीधारी जो सुरक्षा करती है लोगों की, उसके सिपाही ने एक युवक की जान ले ली। युवक को पीछे से सिर में गोली मारी गई और गोली लगते ही युवक गिर गया। उसके बाद उसकी मौत हो गई। यह पूरी वारदात फिल्मी अंदाज में हुई। मारने वाला सिपाही था, उसने हत्या को अंजाम देने के बाद जो आला कत्ल था, नाजायज असलहा, उसे नाले में फेंक दिया और फिर आराम से जाकर विभूतखंड थाने में अपने को सरेंडर कर दिया। दिन दहाड़े हुई राजधानी में हत्या से हड़कंप मच गया। आनन फानन में पुलिस के अधिकारी मौके पर पहुंचे और यह पता लगाने लगे कि आखिर वारदात क्यों अंजाम दी गई। लेकिन इसी बीच खबर आई कि जो आरोपी सिपाही है उसने अपने को थाने में सरेंडर कर दिया है। हत्या क्यों की गई, हत्या किसकी हुई, इसकी पड़ताल शुरू हुई तो पता चला जो मृतक है प्रवीण सिंह, उसकी उम्र महज 35 साल है, उसकी हत्या हुई थी और अंजाम दिया था सिपाही आशीष मिश्रा ने। अब हम आपको बता रहे हैं कि आशीष मिश्रा ने आखिर प्रवीण को क्यों मारा। जैसा कि आशीष मिश्रा ने बताया कि उसको प्रवीण से जान का खतरा था, अगर वो प्रवीण को नहीं मारता तो प्रवीण उसे मार देता, इसलिए उसने प्रवीण की हत्या कर दी। बहुत खोजबीन के बाद पता चला कि प्रवीण सिंह सीतापुर जनपद के थाना नैमिषारण्य के लिखनापुर का रहने वाला है। उसके पिता ध्रुव सिंह, जिसे हत्या के मामले में आजीवन कारावास की सजा हुई है और उसकी किडनी का इलाज चल रहा था राम मनोहर लोहिया अस्पताल में, जिसकी सुरक्षा के लिए दो सिपाही लगाए गए थे।
उनमें से एक आशीष मिश्रा भी तैनात किया गया था, जो पुलिस लाइन में तैनात है और मूल निवासी बदायूं जिले का है। सुरक्षा में लगे सिपाही ने सजायाफ्ता बंदी के बेटे यानी प्रवीण सिंह की हत्या कर दी। पुलिस अब यह पता लगा रही है कि आखिर हत्या क्यों की गई। सीतापुर से लेकर लखनऊ पुलिस की टीमें यह पता लगाने में जुट गई हैं। लेकिन जो हत्या आरोपी सिपाही है आशीष मिश्रा, उसने जब थाने में खुद को सरेंडर किया, उसके बाद पुलिस को जो बताया वह भी किसी के गले नहीं उतर रहा है। उसने बताया कि जो नाजायज असलाहा है जिससे गोली मारी है, प्रवीण सिंह की हत्या की है, वो असलहा भी प्रवीण सिंह का था और उसी असलहे से उसने हत्या कर दी। ये बात गले नहीं उतर रही। उसका कारण ये है कि अगर वो असलहा प्रवीण सिंह के पास था तो फिर इसके पास कैसे पहुंचा? यानी दोनों में छनती और घुटती थी। हत्या की वजह कहीं कुछ और तो नहीं है। उसने यह भी बताया कि अगर वो नहीं मारता तो प्रवीण उसे मार देता, तो उसने कानून को हाथ में ले लिया। अब सवाल यह उठता है, जिसके पास खुद असलहा था, जिसके पास राइफल रहती थी, उसने आखिर कट्टा रखने वाले को क्यों मारा? तो जाहिर सी बात है, ये सारे ऐसे पहलू हैं जिस पे जब गंभीरता से जांच होगी तब निकल करके आएगा कि सच क्या है। इतना जरूर है, जैसे ही यह खबर सीतापुर पहुंची, सीतापुर में आज क्राइम मीटिंग होनी थी। इसी बीच जैसे ही ये खबर आई कि सीतापुर में तैनात सिपाही ने बंदी के पुत्र की हत्या कर दी है, इसके बाद पुलिस ने पूरा घटनाक्रम और पूरा पता, जो इसकी पूरी थ्योरी थी उसको पता लगाने में जुट गई। सीओ मिश्रिक एमपी सिंह और अटरिया थानाध्यक्ष अवधेश यादव के नेतृत्व में दो टीमों को लखनऊ तत्काल रवाना कर दिया गया है। एनपी सिंह जो अपर पुलिस अधीक्षक दक्षिणी हैं, उन्होंने जो बताया उनके मुताबिक जो सिपाही है उसकी मानसिक दशा फिलहाल ठीक नहीं बताई जा रही है, लेकिन इतना ज़रूर है अगर उसकी मानसिक दशा ठीक नहीं थी तो वो सुरक्षा में कैसे तैनात था।
और कैसे उसने जिसकी सुरक्षा में तैनात था उसके ही बेटे की जान ले ली। अब मामला चूंकि खुद पुलिस विभाग से जुड़ा हुआ है, आरोपी पुलिस विभाग का है, ये सवाल उठ रहा है कि इस मामले में सच क्या सामने आएगा, ये देखना होगा। लखनऊ और सीतापुर की पुलिस दोनों टीमें लगा दी गई हैं जांच के लिए। क्या कुछ सच निकल करके आता है या तो आने वाला समय बताएगा। फिलहाल राजधानी में हुई वारदात से सीतापुर में भी हड़कंप है और साथ ही यह खबर बदायूं तक पहुंचते ही बदायूं में भी सनसनी है।
खबर आपकी, नजर हमारी। देखते रहिए eye india.